हेलो फ्रेंड्स, आज फिर से मैं एक छोटी सी स्टोरी आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। तो चलिए इसको हम लोग पढ़ते हैं, इसे हमें क्या सीखने को मिलेगा। तो जैसा कि इसका टाइटल है don't give up. Give up का मतलब हार मान लेना, डोंट मतलब नहीं, ठीक है, तो हार नहीं मानना। तो इस स्टोरी को पढ़ने से हमें पता चलेगा कि हमें जीवन में कभी भी किसी भी चीज़ के लिए हार नहीं मानना चाहिए, ठीक है। तो डू और डज का यूज जिसमें भी पहले हो, जिस भी सेंटेंस में होता है वो सिंपल प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस का होता है, ठीक है। और डू और डज का यूज जब होता है वो कौन कौन से सेंटेंस में होता है, या निगेटिव सेंटेंस में होता है और क्वेश्चन वाले सेंटेंस में होता है, जिसमें क्वेश्चन पूछने का काम किया जाता है उसमें डू डज, या फिर नहीं वाले सेंटेंस में होता है। और जब सिर्फ डायरेक्टली किसी वर्ब से कोई सेंटेंस स्टार्ट हो तो उसे इम्परेटिव सेंटेंस बोलते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और इसे हम लोग काफ़ी अच्छे से समझ समझ के पढ़ेंगे, ठीक है। A long time ago there was lived a boy named Rodney in a village. ये लंबे समय पहले की बात है, मतलब काफ़ी टाइम पहले की बात है कि एक लड़का रहता था रोडनी नाम का एक गांव में, ठीक है। देयर इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है, वॉज क्या है, एक्सिलरी वर्ब है, कौन से टेंस का, पास्ट टेंस का, क्योंकि वॉज वर का यूज किस में होता है, पास्ट टेंस में होता है। वॉज के बाद कि कौन सा वर्ब का यूज है, तो वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज है। वर्ब के थर्ड फॉर्म, फॉर्म का यूज अगर एक्सिलरी वर्ब के बाद हो तो वो किस वॉइस में आता है, पैसिव वॉइस में आता है। वॉइस कितने तरह के होते हैं, दो तरह के होते हैं, एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस, ठीक है। तो पैसिव वॉइस में जो ऑब्जेक्ट, जो एक्टिव वॉइस में ऑब्जेक्ट होता है वो यहाँ सब्जेक्ट की तरह काम करता है, किसमें, पैसिव वॉइस में, ठीक है। ए बॉय क्या है, एक नाउन है। लीव क्या है, एक वर्ब है। नेम क्या है, नेम नाउन भी होता है, वर्ब भी होता है, एडजेक्टिव भी होता है। लेकिन यहाँ पे नेम क्या है, नेम्ड एडजेक्टिव की तरह यूज है, ठीक है। और उसके बाद रोडनी, इन क्या है, प्रीपोजिशन है। विलेज क्या है, नाउन है, ठीक है। तो एक लंबे समय पहले की बात है कि एक लड़का रहता था एक गांव में जिसका नाम रोडनी था। He was very happy with his family, वो अपने परिवार के साथ बहुत ही खुश था। वेरी क्या है, एडजेक्टिव है। वेरी का मतलब होता है बहुत, हैप्पी का मतलब खुश, वॉज पास्ट टेंस का एक्सिलरी वर्ब है, ही क्या है, प्रोनाउन है, विद प्रीपोजिशन है, हिज क्या है, एडजेक्टिव है, और फैमिली मतलब परिवार, फैमिली क्या है, नाउन है, ठीक है। But his happiness could not last for long, लेकिन उसकी खुशी लंबे समय तक नहीं रह सकी, नहीं चल सकी, ठीक है। हैप्पीनेस क्या है, नाउन है, हिज क्या है, एडजेक्टिव है, कुड क्या है, मॉडल एक्सिलरी वर्ब है, लास्ट फॉर लॉन्ग मतलब ये लंबे समय तक नहीं चल सकी, ठीक है।
तो इस तरीके से Rodney and his fellow villagers faced a severe severe drought. कह रहा है कि रॉडनी और उसके फेलो, फेलो मतलब उसके साथ रहने वाले जो गाँव लोग, गाँव के वासी थे, उन लोगों ने काफ़ी मतलब सेवरे किसे कहते हैं, सेवरे मतलब बहुत ज़्यादा कठोर, ड्राउट यानी सूखे की आ, का सामना किया। मतलब सेवरे मतलब बोल सकते हैं कि हद से ज़्यादा, ठीक है, हद से ज़्यादा जो सूखा, सूखे की स्थिति थी उसका उन लोगों ने सामना किया। They desperately waited for rains but with no luck. उन लोगों ने बहुत ही बेचैनी से क्या किया, इंतज़ार किया, किसका, बारिश का, लेकिन वो उनका जो, उनकी जो किस्मत थी उसने उनका साथ नहीं दिया। चलिए ऊपर वाले सेंटेंस में हम लोग देख लेते हैं, रॉडनी क्या है, नाउन है, एंड क्या है, कंजंक्शन है, हिज क्या है, एडजेक्टिव है, फेलो क्या है, नाउन है, एडजेक्टिव है, और ये विलेजर्स क्या है, नाउन है, फेस क्या है, वैसे फेलो भी नाउन होता है, लेकिन यहाँ पे जब नाउन से पहले कुछ बहुत सारे नाउन ऐसे होते हैं जिनका एज ए एडजेक्टिव भी यूज होता है, ठीक है, एडजेक्टिव के रूप में। तो यहाँ विलेजर्स से पहले फेलो आया है, इसलिए क्या है, ये एक एडजेक्टिव है। फेस मतलब फेस क्या है, वर्ब है, ठीक है। सेवरे क्या है, एडजेक्टिव है। ड्राउट क्या है, नाउन है, ठीक है। वैसे ड्राउट जो होता है वो वर्ब भी होता है, ठीक है। तो उन लोगों ने अब ये नाउन और एडजेक्टिव समझ में कैसे आएगा, तो ऐसे ही धीरे धीरे पढ़ते पढ़ते समझ में आएगा। जो नाउन को का जो भी वो क्वालिफाई करता है, नाउन की विशेषता को बताता है, वो एडजेक्टिव होता है। और किसी भी चीज़ के नाम को क्या कहते हैं, नाउन कहते हैं। और एडजेक्ट ये वर्ब क्या होता है, तो ऐसा वर्ड जिससे किसी काम के करने या होने का पता चलता है उसे वर्ब कहते हैं, ठीक है। कंजंक्शन किसे कहते हैं, जो दो वर्ड को आपस में जोड़ता है उसे कंजंक्शन कहते हैं, ठीक है, इस तरीके से। तो दे डेस्परेटली वेटेड, ये तो हो गया, ये तो बता दिया मैंने। डेस्परेटली मतलब काफ़ी बेचैनी से, सेवरे मतलब बहुत कठोर, ड्राउट मतलब सूखे की स्थिति, फेलो मतलब मैंने बता ही दिया, अनुसरण करने वाले, विलेजर्स मतलब गाँव वाले, फेस मतलब सामना करना, डेस्परेटली मतलब बेचैनी से, वेट मतलब इंतज़ार किया करना, ठीक है, रेन मतलब बारिश, बट मतलब लेकिन, लक मतलब जो हमारी किस्मत होती है वो। All the crops, land and even trees dried up, dried up, ठीक है, जितने भी फसल थे, ज़मीन था और यहाँ तक कि पेड़ थे, सारे सूख गए, ठीक है। The cattle started dying, cattle मवेशी लोग जो थे वो भी मरने लगे। स्टार्ट मतलब शुरू हो गए, डाइंग मतलब मरने, तो मरने लगे। कैटल मतलब मवेशी, ठीक है। क्रॉप मतलब फसल, लैंड मतलब ज़मीन, इवन मतलब यहाँ तक कि ट्रीज मतलब पेड़, ड्राई अप मतलब सूख जाना, ठीक है।
As there was no rain the stream was drying up slowly, क्योंकि बारिश भी नहीं हो रही थी। नो मतलब नहीं, रेन मतलब बारिश, वॉज मतलब हो था, थी, स्ट्रीम मतलब धारा, है ना, ये धारा कोई भी धारा हो सकती है, नदी की धारा, यहाँ मेनली नदी के लिए ही स्ट्रीम का यूज़ किया गया है, लेकिन नदी की भी धारा हो सकती है, नहर की भी धारा धारा हो सकती है, और धारा वैसे मेनली नदी की ही होती है, नहर ये सब में धारा होती नहीं क्योंकि वो सब कुछ लिमिटेड एरिया में होता है, ठीक है। तो वॉज मतलब था, ड्राइंग अप मतलब सूख रहे थे, और स्लोली मतलब धीरे धीरे। स्लोली क्या है, एडवर्ब है, जिसमें भी एल वाई लगा रहता है वो ज़्यादातर एडवर्ब होता है। डेस्परेटली वहाँ क्या था, एडवर्ब था, ठीक है। तो क्या आगे हम लोग बढ़ते हैं। One night during a meet with the villagers Rodney said, friends, we all have heard tales from our grandparents about an underground river flowing through our village. एक रात जब मीटिंग हो रही थी गांव वालों के साथ, तो उसके दौरान रोडनी ने कहा कि दोस्तों हम सभी ने कहानियाँ सुनी हैं अपने दादा दादी से, ठीक है, किसके बारे में, अंडरग्राउंड जो नदियाँ बहती हैं, हमारे नदी बहती है हमारे गांव के, हमारे गांव से होकर, उसके बारे में, ठीक है। तो why don't we dig and see, क्यों नहीं हम इसे खोद कर देखें, ठीक है। वन नाइट मतलब एक रात, ड्यूरिंग मतलब के दौरान, मीट मतलब मीटिंग मिलना, विलेजर मतलब गांव वाले, विद मतलब के साथ, और रॉडनी, रॉडनी नाम है, सेड मतलब कहा, से का पास्ट फॉर्म सेड है, ठीक है। फ्रेंड्स मतलब दोस्तों, वी मतलब हम लोग, ऑल मतलब सभी, हैव जो है वो किसमें प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में यूज होता है, हैव के बाद थर्ड वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। टेल्स मतलब कहानियाँ, ठीक है, ये एक नाउन है। फ्रॉम मतलब से, आवर मतलब हमारे अपने, ग्रैंड पेरेंट्स मतलब दादा दादी, अबाउट मतलब के बारे में, अंडरग्राउंड मतलब जो ज़मीन के नीचे हो, रिवर मतलब नदी, फ्लोइंग मतलब बहती हुई, ठीक है, आवर विलेज मतलब अपने गांव। तो वी डिग मतलब खोदना, सी मतलब देखना। The villagers agreed and started digging, जो गांव वाले थे वो सहमत हो गए इस बात पे और उन्होंने खोदना शुरू कर दिया ज़मीन को, ठीक है। They dug for some days but gave up soon, उन्होंने क्या किया, कुछ दिनों तक तो उसको खोदा लेकिन वो जल्द ही हार मान गए, ठीक है। सून मतलब जल्द, गिव अप मतलब हार मान जाना, सम डेज मतलब कुछ दिन। However Rodney kept on digging, however मतलब फिर भी रोडनी ने जारी रखा, केप्ट ऑन मतलब कीप ऑन मतलब जारी रखना, डिगिंग मतलब खोदना, खोदना जारी रखा। When people told him to give up, जब लोगों ने उसे कहा कि आप हार मान जाओ, छोड़ दो, he said God is helping and guiding my way, उसने कहा कि भगवान मेरी सहायता कर रहे हैं और मुझे गाइड कर रहे हैं, ठीक है। वेन मतलब जब, पीपल मतलब लोग, टोल्ड मतलब कहा, हिम मतलब उसको, गिव अप मतलब हार मान जाना, ही मतलब उसने, सेड मतलब कहा, गॉड मतलब भगवान, हेल्प मतलब सहायता करना, गाइड मतलब गाइड करना, माई मतलब अपने, वे मतलब तरीके, रास्ता, ठीक है। One day when he had dug deep enough Rodney saw water. एक दिन जब उसने काफ़ी गहरा खोद लिया, काफ़ी ज़्यादा, एनफ मतलब होता है काफ़ी, और डग मतलब खोदना, डीप मतलब गहरा, तो रोडनी ने क्या देखा, पानी देखा। His attitude of not giving up saved the whole village. उसके, उसका जो एटीट्यूड था, उसकी, उसका जो स्वभाव था किस तरह का, हार नहीं मानने का, उसने सारे गाँव वालों को बचा लिया। Never give up so easily, कभी भी इतनी आसानी से हार नहीं मानना चाहिए। Rodney advised all the villagers, Rodney ने सभी गाँव वालों को क्या किया, एडवाइस दिया, सलाह दिया, ठीक है, कि कभी भी आसानी से हार मत मानो, आप अपना काम करते रहो, आपको सफलता आज न कल ज़रूर मिलेगी, है ना। Now they are never short of water, अब उनके पास कभी भी पानी की कमी नहीं हुई। वो नेवर मतलब कभी नहीं, शॉर्ट मतलब कमी, वाटर मतलब water. And whenever whenever any problem arises all the villagers came up together and find a solution. और जब कभी भी कोई समस्या खड़ी हुई आई, सारे गाँव वाले आए एक साथ और उन्होंने एक सॉल्यूशन को ढूंढा, उन्होंने एक समाधान ढूंढा। वेन मतलब जब कभी, एनी मतलब कोई, प्रॉब्लम मतलब समस्या, अराइज मतलब उठना, खड़ा होना, ऑल मतलब सभी, विलेजर्स मतलब गाँव वाले, केम अप मतलब आए, टुगेदर मतलब एक साथ, फाइंड मतलब पाना, सॉल्यूशन मतलब समाधान। तो आई होप बच्चों की आप या दोस्तों की आप सभी को ये जो स्टोरी है वो समझ में आई होगी और इसमें सारे सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, ठीक है। अगर अच्छी लगी हो तो आप इसको कमेंट ज़रूर कीजिएगा, कुछ ज़रूर बोलिएगा कि आप लोगों को और कैसे पढ़ना चाहिए था, ठीक है, चाहे मुझे कैसे बताना चाहिए था, और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगली क्लास में।